नमस्कार डेड़ वर्षे से बीएड़ से संबंधत मत पून जानकारी यदि डेड़ अभ्यारती पुनाह सुप्रीम कोड जाती हैं तो वर्गतीन में जौनिंग लेचुकी बीएड़ अभ्यारती बार होंगे ये नहीं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ मैं स्यों में डेड़ किये हूँ और जो मेरी वर्थमान में अंकों की जानकारी ये अतिती सिक्षक से 99.59 है तो देखें वर्थमान में मत्यप्रदेश हाई कोट में डेड़ वर्षिस बीएड केस से सम्मंदित 24 सप्रेल की सुनवाई में सुनवाई होने की बाद महत्पूर आदेश आया जिसमें इस पश्ट तोर पर बीएड़ अभ्यारतियों के जीत हुई जो कि कहा जाए तो इस्तिती को देखा जाए मानने सुप्रेल कुट के अधेश अनुशार 17-80 दीशत नरणा था उम्मेद थी के डेड़ अभ्यारतियों के जीत हुई लेकर कहीं एक सरकार का जुका होने की कारण मत्यपरिदेश सरकार किस्यों निकालना नहीं चाहती थी इस कारण से जो मामला है सबजेक्ट टू आउटकम होने के बाद भी सबजेक्ट टू आउटकम नहीं माना गए बेड़ अभ्यारतियों को तरके दिया गया है कि बेड़ अभ्यारति कि उर से प्यारवी की जाती या केस लगाया जाता तो अब इसे भरती को सब्जेट को आउटकम माना जाता इस कारण से बेड़ अभ्यारतियों की जीत हुई अब यदि पुनाहा डेड़ अभ्यारती सुप्रीम कोट जाती हैं और वहाँ केस को रखते हैं तो क्या डेड़ अभ्यारती बाहर हो सकती है जब जूकि मानली सुप्रेम कोट निर्देश दिये थी कि जो भरती है वहाँ प्रत्येक राज्च की जो सब्जेक्ट टू अब किस्तिते किसी प्रकार के हो तो वहाँ की हाई कोट निर्दारत करी तो मदब्रत अभ्यारत निर्दारत कर चुकी है जब वहाँ पर डिर्द अभ्यारती को निर्दारत नहीं मिला है तो अब मुस्केल है कि सुप्रमानी सुप्रीम कोट में जहाँ पर जो निर्देश दिया गया है कि जो हाई कोट वहाँ निर्दारत करी तो संभाव नहीं है कि अब बिर्द अभ्यारती बाहर होगी लेकिंगे बरतमान की इस्तिती देखें तो को यह कुछ यही परिकार से इस्तिती बरी हुई है नमस्कार